आज हम मूली की बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी बनाएंगे, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम मूली लेंगे। तो मूली को सबसे पहले छीलकर अच्छे से साफ कर लेना है पानी से धोकर। मैंने तीन मूली ली है। अब मूली को हम ग्रेट कर लेंगे। तो एकदम पतला वाला ग्रेटर होता है ना, उससे ग्रेट नहीं करना है, उससे जो मोटा रहे उससे मूली को ग्रेट कर लेंगे। मूली को ग्रेट करने के बाद आप देखेंगे कि इससे बहुत सारा पानी रिलीज होता है। तो अब हम क्या करेंगे कि इसमें नमक डाल देंगे। तो नमक मैं यहाँ पर डेढ़ छोटा चम्मच डाल रही हूँ, एक चम्मच और आधा चम्मच। तो जितना पूरा रेसिपी में पड़ेगा ना उतना नमक हम अभी ही डाल देंगे, बाद में इसमें हम नमक ऐड नहीं करेंगे। नमक डालकर मूली में इसे अच्छे से मिला लेंगे। इससे क्या होगा कि जो मूली का पानी है वो और भी अच्छे से रिलीज़ हो जाएगा अभी ही। तो नमक मिलाने के बाद अब हम क्या करेंगे कि एक बोल पर एक छन्नी रखेंगे और उसके ऊपर एक सूती का कपड़ा रख देंगे और इसमें जो सारा मूली हमने ग्रेट किया है इसके कपड़े के ऊपर रखकर अब क्या करेंगे कि इसे हम इस तरीके से पोटली बनाकर मूली का सारा पानी निचोड़ लेंगे। इस तरीके से जब आप कपड़े में डालकर मूली को निचोड़ेंगे ना तो पानी भी अच्छे से इससे निकल जाता है और आपके हाथ में जलन भी नहीं होगी। कभी-कभी क्या होता है ना कि मूली को जब हाथ से इसका पानी निचोड़ते हैं तो हाथों में जलन होने लगती है। ये देखिए मूली का इतना सारा पानी निकला। तो अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पर गेहूं का आटा लेंगे। तीन कप मैं यहाँ पर आटा ले रही हूँ। आटे में अब हमने जो मूली वाला पानी निचोड़ा है ना, आटे में थोड़ा-थोड़ा करके डालते जाएंगे। यहाँ पर आटे में मैं नमक नहीं डाल रही हूँ क्योंकि ये जो मूली वाला पानी है इसमें नमक की मात्रा है, क्योंकि मूली में हमने नमक डाला था। तो आटे में मूली का सारा पानी लग चुका है, लेकिन इसमें अभी और भी पानी लगेगा। तो जितना पानी आपको आटे को गूँथने में लगे उस हिसाब से आप इसमें पानी डालकर एकदम सॉफ्ट मुलायम आटा आपको गूँथ लेना है, इस तरीके से मसल मसल कर। तो अब हम क्या करेंगे कि इसमें एक चम्मच तेल डाल देंगे और इस आटे में हम इस तेल को अच्छे से इस तरीके से मिला लेंगे। इससे क्या होगा ना कि आटा और भी सॉफ्ट और लचीला गूंथेगा। तो यहाँ पे देखिए आटा अच्छे से गूंथ चुका है, एकदम सॉफ्ट मुलायम। इसी तरीके से आटा गूंथ लेना है। आटे को यहाँ पर हम ढक देंगे और इधर देखिए मूली जो है इससे सारा पानी अच्छे तरीके से निकल चुका है। तो मूली को हम इस तरीके से फैला देंगे और इसमें चार तीखी वाली लाल मिर्च और दो inch अदरक का टुकड़ा कूट कर डाल देंगे। इसके बाद इसमें आधा छोटा चम्मच अजवाइन इस तरीके से इसे क्रश करते हुए हाथों से मसलते हुए डाल देंगे और आधा छोटा चम्मच यहाँ पर धनिया पाउडर डाल देंगे, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर और आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे। तीखा आपको जैसा पसंद हो उस हिसाब से आप यहाँ पर डाल सकते हैं। यहाँ पर हम मूली में नमक नहीं डालेंगे क्योंकि नमक हमने शुरू में ही डाला है। अगर आप अभी डाल देंगे तो मूली से पानी रिलीज होने लगेगा।
तो चटपटे टेस्ट के लिए आधा छोटा चम्मच आमचूर पाउडर और एक चम्मच यहाँ पर सरसों का तेल डाल देंगे। सरसों का तेल डालेंगे ना तो और भी अच्छा टेस्ट आता है। उसके बाद बारीक कटा हुआ ढेर सारा हरा धनिया डाल देंगे। हरा धनिया तो और भी टेस्ट को बढ़ा देता है। मैं यहाँ पर ले रही हूँ अब नमकीन। नमकीन आप Aloo Bhujia, सेब जो भी हो ले सकते हैं। अब यहाँ पर क्या करेंगे, एक मुट्ठी नमकीन को यहाँ पर मिक्सर जार में डालकर ना इसे ग्राइंड कर लेंगे इस तरीके से। अब इसके बाद ये जो हमने ग्राइंड किया है इसे हम मूली में ही डाल देंगे। एक बार इस तरीके से डालकर आप देखिएगा बहुत ही टेस्टी बनते हैं। अब इसे डालकर हम अच्छे से इन सारी चीज़ों को मिला लेंगे। और यहाँ पर देखिए मूली में बिल्कुल भी पानी नहीं है। अगर आप मूली में अभी पानी डालेंगे ना तो मूली से पानी रिलीज़ होने लगेगा, तो इसलिए हमने मूली में पानी पहले ही डाल दिया था पूरी रेसिपी के हिसाब से। अब आटे का इस तरीके से हम पेरा बना लेंगे गोल गोल और इसे हम क्या करेंगे, सूखा आटा लगाकर एक कटोरी शेप का बना लेंगे इस तरीके से। बीच में मोटा रखे आटा और ऊपर से इस तरीके से पतला करते हुए इसे कटोरी शेप का बना ले। अब हमने जो मूली का स्टफिंग बनाया है इसमें डाल देंगे आटे में। जितनी मर्जी यहाँ पर आप डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरीके से स्टफिंग डालकर इसे इस तरीके से दबाकर गोल गोल घुमाते हुए इसे अच्छे से पैक कर लेंगे। तो मूली में बिल्कुल भी पानी नहीं है, इसकी वजह से ना आपको इसे भरने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। अब एक्स्ट्रा आटा है उसे निकाल लेंगे और इस तरीके से इसे अच्छे से फिर से पैक कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए एक गोल सा हमारा पेरा बनकर तैयार है। तो हल्का सा इसे दबा देंगे, फिर से सूखा आटा लगा लेंगे और इसे इस तरीके से हल्का हल्का फैला लेंगे। अब क्या करेंगे कि इसे चकले पर रखेंगे और बेलन से हल्के हाथों से इसे बेलते जाए, जैसे आप रोटी को बेलते हैं ना उसी तरीके से बेलते जाना है। तो जब स्टफिंग हल्की हल्की आटे के अंदर से दिखने लगे ना, इतना हमें बेलना है। तो बीच में ज़रूरत पड़े तो सूखा आटा हल्का सा फिर से छिड़क ले। तो यहाँ पर देखिए स्टफिंग है दोनों साइड से हल्की हल्की दिख रही है, बस ऐसा ही हमें बेलना है। अब तवे के ऊपर इसे रख देंगे और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और हल्का हल्का इस तरीके से घुमाते जाएं। इससे क्या होगा ना कि अच्छे से सिकेगा। एक साइड इस तरीके से सिकने के बाद इसे दूसरे साइड भी इसी तरीके से सेक लेंगे। उसके बाद इसके ऊपर हम तेल, घी या Butter डाल देंगे और इसे पलट देंगे और साइड साइड से भी यहाँ पर हम तेल, घी या Butter डाल देंगे, ऊपर डाल देंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर अच्छे से इस तरीके से घुमा घुमा कर सेक लेंगे। तो यहाँ पर देखिए पराठा वो कैसे एकदम गुब्बारे की तरह फूल रहा है। तो इस तरीके से जब आप पराठा बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बनता है और कलर देखिए दोनों साइड से कितना अच्छा आया है। यहाँ पर पराठा एकदम अच्छे से सिक चुका है, तब इसे हटा लेंगे और इसी तरीके से सारे पराठे मीडियम फ्लेम पर घी, तेल या Butter डालकर इसे अच्छे से सेक लेंगे।
बहुत ही टेस्टी पराठे बनते हैं, गर्मा गर्म खाएंगे तो मज़ा ही आ जाएगा और एकदम सॉफ्ट मुलायम बनते। इस तरीके से जब आप मूली के पराठे बनाएंगे तो ना आपको स्टफिंग भरने में दिक्कत होगी, ना बेलने में दिक्कत होगी और ना ही आपकी स्टफिंग बाहर निकलेगी। यहाँ पर देखिए पराठा दोनों साइड से अच्छे से सिक चुका है। गर्मा गर्म तो ये क्रिस्पी भी लगते हैं खाने में। और यहाँ पर देखिए मैं काट के दिखाती हूँ, एकदम स्टफिंग भरपूर मात्रा में इसमें भरा हुआ है, ये देखिए। तो इस तरीके से जब आप मूली के पराठे बनाएंगे ना तो बहुत ही आसानी से बन जाते हैं और टेस्टी तो इतने लगते हैं कि आप हर बार बनाएंगे। तो फिर देर किस बात की, आप भी बनाएं, खाएं, एंजॉय करें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ।